गुड मॉर्निंग चिल्ड्रन बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं, आपके यूनिट सेकंड एग्ज़ाम स्टार्ट होने वाले हैं, इसलिए आज मैं आपको हिंदी में रिवीजन वर्कशीट करवाने जा रही हूँ। यह हमारी रिवीजन वर्कशीट फोर्टी नाइन है, ठीक है? तो मैं आपको इसमें मैंने आपको रिवीजन वर्क दिया है तो आपने इसको 21 नवंबर 21 नवंबर को सबमिट करना है, जमा करना है, ठीक है? तो इसमें मैंने यह आपकी वर्कशीट दो भागों में डिवाइड की है बच्चों, हिंदी साहित्य में और हिंदी व्याकरण है इसमें, ठीक है? तो हिंदी साहित्य में मैंने आपको पाठ आठ और नौ का पुनरावृत्ति कार्य दिया है, ठीक है? तो पहले हम हिंदी साहित्य का रिवीजन करते हैं। तो बच्चों, आप बताइए हमारा पाठ आठ कौन सा है? कौन सा है बच्चों? बंदर बाट, ठीक है? और पाठ नौ कौन सा है हमारा? क्यों जी माल और कैसे कैसे लिया, ठीक है? तो मैंने आपको पहले भी पढ़ाया है कि बंदर बाट में क्या था। बंदर बाट में क्या था बच्चों? मैं आपको थोड़ा सा ओरल बता देती हूँ, आप ध्यान से सुनिए, ठीक है? बच्चों, आप अपनी कॉपी और पेंसिल भी नोटबुक साथ लेके बैठिए, क्योंकि आपके जो प्रश्न उत्तर हैं आप उन्हें, उनके जो उत्तर हैं साथ साथ लिखिए, जैसा मैं आपको समझाऊंगी, ठीक है? तो पहले मैं आपको थोड़ा सा बंदर बाट पाठ के बारे में ओरल बता देती हूँ। तो बच्चों, आप ध्यान से सुनिए। तो इसमें क्या था बच्चों इस पाठ में? तो इस पाठ में क्या है, एक बंदर है और दो कौन है? बिल्ली। कैसी बिल्ली हैं दो बच्चों, कैसी हैं? सफ़ेद और काली बिल्ली, ठीक है? तो उन दोनों के बीच में किस चीज़ को लेकर झगड़ा हो रहा है? किस चीज़ को लेकर? रोटी को लेकर, ठीक है? तो रोटी को लेकर झगड़ा होता है तो जो बंदर है वो उनको क्या करता है, झगड़ते हुए देख लेता है, ठीक है? तो वो बंदर क्या है, उनकी क्या करता है, झगड़ा सुलझाने के लिए आता है। क्या लेकर आता है वो, किससे झगड़ा सुलझाने, तो वो क्या लेके आता है बच्चों? तराजू, ठीक है? तराजू पता ना आपको, जिसमें बाज़ार में भी देखा होगा आपने, जब आप सब्जी कोई भी चीज़ हमें तोल कर तराजू से दी जाती है, ठीक है? तो वो तराजू लेकर आता है। तो वो कैसे झगड़ा उनका सुलझाने की कोशिश करता है बच्चों, क्या उपाय करता है वो? तो वो क्या करता है, जो रोटी है उसको बीच में से तोड़कर आधा एक तराजू पर रखता है और आधा दूसरे पर, ठीक है? फिर क्या करता है वो, फिर देखता है, तो वो मतलब आधी पूरी हाफ हाफ नहीं बांटता उसको, एक टुकड़ा ज़्यादा रखता है, एक थोड़ा कम। तो क्या होता है बच्चों, जो कम है वो क्या होता है, ऊपर हो जाता है तराजू का, और जो भारी जो ज़्यादा होती है वो क्या हो जाती है, नीचे, ठीक है? तो इस तरह वो क्या करता है, रोटी को बराबर बांटने के लिए थोड़ा थोड़ा टुकड़ा रोटी में से तोड़कर खाता रहता है, जो ज़्यादा होती है उसमें से तोड़ के खा लेता है, ठीक है? और कहता है कि ये इससे बराबर हो जाएंगे, लेकिन क्या होता है, नहीं होती। और अंत में क्या करता है बच्चों, वो सारी रोटी खा लेता है और जो बिल्ली है वो उसका मुंह देखती रहती है, ठीक है? तो आपको पता है ना इस पाठ से क्या शिक्षा मिली थी आपको, कि हमें किसी के साथ झगड़ा नहीं करना चाहिए। घर में भी आपको अपने भाई बहनों के साथ किसी चीज़ को लेकर झगड़ा नहीं करना चाहिए, ठीक है बच्चों?
और क्योंजीमल और कैसे कैसे लिया पाठ में क्या है हमारा पाठ नंबर नाइन में, उसमें क्या है, उसमें क्योंजीमल और कैसे कैसे लिया है। तो क्योंजीमल को किस क्या कहने की आदत है बच्चों, क्यों क्यों और कैसे कैसे लिया को कैसे कैसे, ठीक है। तो इसके कारण जो लोग हैं वो बहुत परेशान हो जाते हैं इसकी क्यों जी और क्यों क्यों और कैसे कैसे लिए कैसे कैसे के कारण, ठीक है। तो जो गुरुजी हैं वो उनकी इस कैसे और क्यों क्यों के बीच में फंस जाते हैं, ठीक है। तो ये हमारा पाठ है। चलिए बच्चों अब करते हैं हमारा रिवीजन। मैंने आपको प्रश्न उत्तर दिए हैं। तो पहला प्रश्न देखिए बच्चों, सफ़ेद बिल्ली ने रोटी क्यों नहीं उठाई? तो बच्चों बताइए क्यों नहीं उठाई थी उसने रोटी? क्यों? सबसे पहले किसने देखी थी रोटी बच्चों? सफ़ेद बिल्ली ने देखी थी ना। तो उसने क्यों नहीं उठाया उस रोटी को? क्यों नहीं उठाया था बच्चों? क्यों? डर के कारण। वो डरी थी ना कि कोई उसको रोटी उठाते हुए देख ना ले, इस कारण। तो आप इसका आंसर लिखेंगे। लिखिए बच्चों, पूरा आंसर लिखना है बच्चों। सफ़ेद बिल्ली ने डर के कारण रोटी नहीं उठाई, ठीक है। डर था ना उसको, नहीं उठाई, ठीक है बच्चों, ठीक है। तो डर के कारण रोटी नहीं उठाई। अब आगे देखिए, गुरुजी को साइकिल किसने दी? तो गुरुजी घर से पैदल निकल रहे थे बच्चों, ठीक है। तो उनको साइकिल किसने दी थी? तो बच्चों आपने पूरा आंसर लिखना है, शॉर्ट में नहीं लिखना कि खाली शिवदास ने। आप ऐसे पूरा लिखेंगे, मैंने आपको पहले भी बताया है। गुरुजी ने, सॉरी क्या आएगा बच्चों, गुरुजी को साइकिल, साइकिल किसने दी थी बच्चों? शिव दास ने, ठीक है। अब आगे देखिए, पाठ के आधार पर काली बिल्ली के बारे में, ठीक है, दो वाक्य लिखिए। अब मतलब बच्चों काली बिल्ली के बारे में मतलब उसका करेक्टर स्केच लिखना है आपने काली बिल्ली का, ठीक है। चरित्र चित्रण लिखना है कि वो कैसी थी। तो कैसी थी वो, तो क्या आएगा बच्चों, काली बिल्ली कैसी थी? अब देखो बच्चों, रोटी तो सफ़ेद बिल्ली ने देखी थी, लेकिन झट से किसने उठा ली थी? काली बिल्ली ने। तो आप लिख सकते हैं बच्चों, काली बिल्ली बहादुर थी, है ना, वो डरती नहीं थी किसी से, ठीक है। वह किसी से नहीं डरती थी, ठीक है, वह किसी से नहीं डरती थी। और दूसरा वाक्य क्या लिखेंगे बच्चों, ठीक है, उसने रोटी पर सबसे पहले झपट्टा मारा, ठीक है? या उसने सबसे पहले रोटी, सबसे पहले यहाँ पे रोटी आएगा बच्चों, रोटी झपटी, मैं आपको सॉरी दोबारा लिख के दिखाती हूँ यहाँ पे। उसने सबसे पहले रोटी झपटी थी, ठीक है? और रोटी पर अपना हक जता रही थी ना वो, ठीक है बच्चों, समझ आ गया आपको? अब ये है हमारे सही और गलत के निशान लगाने आपने, ठीक है? अब देखिए, क्योंजी मल को कैसे कैसे कहने की आदत थी, तो उसको कैसे कैसे कहने की आदत थी क्योंजी मल को? गलत। क्या आदत थी बच्चों उसको, क्योंजी मल को? क्यों क्यों कहने की, ठीक है? बंदर ने दोनों बिल्लियाँ, बिल्लियों की सारी रोटी खा ली थी, खा ली थी बंदर ने दोनों बिल्लियों की सारी रोटी, सही, ठीक है, उसने दोनों की सारी रोटी खा ली थी ना। आगे देखिए, गुरुजी क्योंजी मल और कैसे कैसे लिया की बातों का आनंद ले रहे थे? नहीं, वो उनके बीच में फंस गए थे ना, क्यों क्यों और कैसे कैसे के बीच में, तो अंत में वो क्या थे, साइकिल में क्या हो गए थे, फुर हो गए थे। बंदर दोनों बिल्लियों को मूर्ख बना रहा था, सही, मूर्ख बना रहा था ना, उनकी सारी रोटी खा गई थी और उनको मूर्ख बना के चला गया, ठीक है बच्चों। अब देखिए हमारा हिंदी व्याकरण में अपठित गद्यांश। बच्चों आपको अपठित गद्यांश आएगा, उसमें आपको कुछ पंक्तियाँ दी जाएंगी, गद्यांश दिया जाएगा, जिसमें से आपने क्या करना है बच्चों, क्या करना है, उसमें से आपने प्रश्न दिए जाएंगे आपको नीचे, आपने उसके उत्तर ढूंढकर लिखने हैं, ठीक है। तो पहले मैं आपको एक गद्यांश पढ़कर दिखाती हूँ। तो हमारा गद्यांश है, देखिए, निम्न गद्यांश को पढ़कर नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए, ठीक है। अब आगे मैं पढ़ती हूँ, देखिए ध्यान से सुनिए। रविवार को सबकी छुट्टी होती है। रविवार किसको बोलते हैं बच्चों? संडे को, ठीक है। सब लोग, छुट्टी होती है ना उस दिन, सब लोग आराम कर रहे थे। सूरज ने एक बार सोचा क्यों ना आज मैं भी छुट्टी मनाऊं। तो सूरज पता है ना बच्चों, आसमान में आता है, जो जो हमें रोशनी देता है। उसने सोचा कि जब रविवार सबके लिए है तो मेरे लिए भी होना चाहिए, तो मैं आज क्या करता हूँ, मैं भी आराम करता हूँ, छुट्टी मनाता हूँ। वह अचानक, ठीक है, अचानक आकाश से गायब हो गया। वो अचानक ही जो आकाश है, आसमान से क्या हो गया, गायब हो गया। सब लोग परेशान हो गए, ठीक है। तो जो सब हैं वो क्या हो गए, परेशान हो गए, ठीक है। उन सबको परेशान देखकर सूरज को दया आ गई। अब उसने उन सबको परेशान, अब देखिए बच्चों, एकदम से आसमान से जब सूरज ही गायब हो जाएगा तो अंधेरा हो जाएगा ना दिन में भी पूरा, क्योंकि रोशनी हमें सूरज ही देता है। तो सब लोग क्या है जो परेशान हो गए। उन सबको परेशान देखकर सूरज को दया आ गई। उसने सोचा, आज का दिन मेरे ही नाम पर रविवार है कि मतलब मेरे नाम पर रवि रवि बच्चों सूरज को कहते हैं, पर्यायवाची शब्द है सूरज का, कि जो रविवार है, सूरज को रवि भी बोलते हैं ना, दिनकर, सूर्य, रवि, ठीक है, कि जो रविवार है वो मेरे नाम पर ही रखा गया है। ये लोग मुझे कितना सम्मान देते हैं, सम्मान मतलब आदर करते हैं मेरा, तो मुझे भी इनका ध्यान रखना है। तो कह रहा है कि मुझे भी इनका क्या रखना है, ध्यान रखना है। यह सोचते ही सूरज दोबारा चमकने लगा। अब इसको देखकर वो सूरज जो है वो सोचकर दोबारा चमकने लगा। सब खुश हो गए, सब लोग खुश हो गए। ठीक है बच्चों, अब देखिए इसका प्रश्न, सबकी छुट्टी का दिन कौन सा होता है? तो बच्चों कौन सा होता है सबकी छुट्टी का दिन? तो क्या लिखेंगे बच्चों, सबकी छुट्टी का दिन रविवार होता है। ठीक है बच्चों, अब आगे देखिए, यहाँ पे लिखा है ना कि रविवार को सबकी छुट्टी होती है, तो सबकी छुट्टी का दिन रविवार होता है। आगे देखिए, रविवार को सब क्या करते हैं? तो रविवार को सब क्या करते हैं? तो सब लोग आराम कर रहे थे। ठीक है, तो रविवार को सब क्या करते हैं? सब लोग आराम करते हैं। ठीक है, आया बच्चों आपको समझ में? यहाँ से लिखेंगे आप इसका आंसर। सूरज के छिपते ही क्या हुआ? अब बताइए सूरज के छिपते ही क्या हुआ? क्या हुआ कि अब देखिए यहाँ से वह अचानक आकाश से गायब हो गया, तो सब लोग परेशान हो गए। ठीक है, तो क्या लिखेंगे बच्चों इसका आंसर? सूरज के छिपते ही सब लोग परेशान, ठीक है बच्चों, हो गए। ठीक है, इसका आंसर ये है। यहाँ आगे देखिए, सूरज दोबारा क्यों चमकने लगा? क्यों चमकने लगा बच्चों? क्यों चमकने लगा? क्यों क्यों चमकने लगा बताओ? अब उसने क्या सोचा कि मेरे नाम पर ही क्या पड़ा है, रविवार पड़ा है, ठीक है, और ये लोग मुझे कितना सम्मान देते हैं, ठीक है, मतलब उन कितना और मेरा कितना ध्यान रखते हैं। तो क्या क्या आएगा, क्या आएगा इसका आंसर बच्चों? सूरज ने सोचा कि सब लोग उसका कितना, क्या आएगा बच्चों? सम्मान भी लिख सकते हो आप, आदर भी लिख सकते हो, ठीक है? सम्मान करते हैं, ठीक है? इसलिए वह दोबारा चमकने लगा, ठीक है बच्चों? समझ आ गया आपको? अब आगे देखिए विलोम शब्द। आपने धरती और उजाला, धरती का और उजाला का विलोम शब्द आपने इस पैराग्राफ में से ढूंढ कर लिखना है। तो धरती का क्या है बच्चों? क्या होता है बच्चों? धरती का आकाश, ठीक है? और उजाले का अंधेरा, ठीक है? तो क्या होता है उजाले का? अंधेरा, ठीक है? तो धरती का क्या है? आकाश, उजाला, अंधेरा, ठीक है बच्चों। अब है उपयुक्त गद्यांश में से सर्वनाम शब्द को छांट कर लिखिए। अब आपने इनमें से सर्वनाम शब्दों को छांट कर लिखना है। इनमें से कौन कौन से सर्वनाम शब्द आए हैं? देखिए बच्चों, सर्वनाम पता है ना जो संज्ञा के स्थान पर प्रयोग होते हैं, ठीक है? तो कौन से हैं इसमें से? एक तो कौन सा है? मैं, ठीक है? उसके बाद वह, ठीक है बच्चों, ऐसे लिखोगे आप, उन सबको, ठीक है? नहीं, यहाँ पे मेरे, ठीक है? उसके बाद मुझे, ठीक है? तो ये क्या है? सर्वनाम शब्द है। तो कौन कौन से हैं बच्चों हमारे? म, मैं, वह, ठीक है, मेरे और मुझे। तो क्या लिखेंगे यहाँ पे? म, मैं, वह, मेरे और मुझे, ठीक है बच्चों। अब देखिए आगे, उपयुक्त गद्यांश में से क्रिया शब्द छांट कर लिखिए। अब मैंने क्रिया बताया ना बच्चों, जब हम किसी काम को करते हैं तो उसको क्रिया कहते हैं। तो कौन कौन से हैं इसमें से क्रिया शब्द? क्या है? सब लोग क्या आएगा? आराम कर रहे थे, ठीक है, आराम कर रहे थे क्रिया शब्द, आराम करना लिख सकते हैं, ठीक है। आगे वह अचानक से गायब हो गया, ठीक है, गायब होना, गायब हो गया, गायब होना, ये भी काम करा उसने, ठीक है। आगे देखिए, आज रवि उसको दया आ गई, उसने सोचा मुझे इनका ध्यान रखते ही चमकने लगा, ठीक है। तो ये हमारे क्या हैं? क्रिया हैं, ठीक है, वो काम करा ना उन्होंने, तो क्या है? तो आराम करना, ठीक है, गायब होना और चमकना चमकना। ठीक है तो ये हमारे क्या हैं, क्रिया शब्द हैं। समझ आ गया बच्चों आपको कि जो काम हो रहे हैं। ठीक है तो ये आपकी वर्कशीट थी, आप इसे ध्यान से कीजिए। धन्यवाद बच्चों।